वेलकम टू रोशी हायात किचिन बिसमिल्लायर्मान रहीम अस्सलाम आलेकूं विवर्स आज हम बनाएंगे गोवी आलो की सूखी सबजी यह बहुत टेस्टी होती है और इसमें हम कोई भी लैसोन या प्यास का यूज नहीं करेंगे इसके बिना ही बनाएंगे तो इसके लिए यहां पर 300 ग्राम्स मैंने यहां पर आलो लिये हैं याने की पटाटोस और इसको अच्छे से छील कर ऐसे छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है और इसको वाश करके स्टेनर पर रख दिये सुखाने के लिए क्योंकि अगर हम इसे घीले में फ्राई करेंगी तो इसका पानी बहुच रखता है इसलिए इसको अच्छे से सुखा लिया है कट करने के बाद में तरगी बन इतना ही गोबी लिया है इसको भी हमने ऐसे कट कर लिए ज्यादा बड़े-बड़े पीशिस दहीं रखे हैं बस मीडियम साइज की पीशिस रखे है टमाटो लिए हैं टमाटर इसको भी अबारीख हमने कट कर लिया है यूमन सीट से जीरा कुरियंड़ पॉडर है धनिया पॉडर सॉल्ट है नमक अद्रक को हमने ऐसे जूलियंस में कट कर लिया है यानि की जिंजर हिंग का यूज करेंगे हम दर्स असा फोटीडर रेट चिली पॉडर है लाल मिर्स पॉडर है तर्मरिक पॉडर है हल्दी यह और स्पाइस पॉडर है यानि की गरम मसाला पॉडर सबजी मसाले का यूज करेंगे हम थोड़ा सा फ्रेश कोरियंडर लीव जयानि की हरा धनिया इसे हम ऑईल में बनाएंगे आप चाहें तो इसे घीमे में बना सकते हैं तो चले इसको बनाना शुरू करते हैं देकि कै करके लिए हम अब यहां कि और हरा इसे मं दुगे करने के लिए को आपना आप यूंगा प्रेख्या पॉड़ा घ्लाट कर देखे़ए हुआ हुआ अधना इसे सब्टा ने के सब्सेत हैं बना तो अबके आचना ने कि खफ्राइए जैसे में नेयं मैं आलो जल नहीं जाए करेंगे फिर से उसकी ड काफे इसके निकाल लेंगे करणे किस"? अ यह देख अच्छे से वैंने रेच करेंगेी इसते अो है कि मैं देख करेंगे दिखेय दो समझें आफिए इसे हमें अच्छे से गोबी भी फ्राइब हो गई है इसको भी हम निकाल लेंगे तक हमने आलोग दोनों को फ्राइब कर दिया है और उसको निकाल लिया है अब इसके बाद उसी पैन में हम यह थोड़ा बचाता इसी ऑईल में तलका लगाएंगे इसमें जीरा डालेंगे बहुत अच्छी खुश् इसको थोड़ा साहरे के साथ हम भून लेंगे आप इसमें यह लाल मिर्ज पादवर डाल लेंगे इसे अच्छा सा कलर आ जाए तो इसमें अधरक डाल देंगे अरी मिर्ज और कटवर को टेमाटर डाल देंगे हम सबकों अच्छा से बून लेंगे हम थिले वह भी लोगे देखिए, इसमें फोड़ा सा धनीया पॉटर भी टाल देंगे, इसमें हम नमक भी डाल देंगे, क्योंकि नमक-दानेसे टमाटर जल्दी टैयार हो जाएगा, इन सबको अच्छे सी मिंक्स कर लेंगे, इसको हमें टमाटर के सौPR होने तब भूनना है, ये ति हम भूनने को ज जाते हैं तो इसको हम कवर करके रख देगी लो फ्लेम पर इसको मसाला अच्छे से भून चुका रहे हैं तमाटर के बिल्कुल सॉफ्ट हो गाए हैं अब इसमें हम ये तरह हुआ गोभी डाल देंगे कि इसको मिक्स करेंगे अच्छे से कि अ कि अार शहीं मेंति हुआ तरह देगे मिक्स बाता हैं अहीं मैंजये सबरा कवर को इसको जईτο 돼 के हमने इसमें बलकुशाण पाने डाला है गोबी गलने दौनाया के लिए आलो आलू इसमें नहीं जातरके ऑडिल लूप कर तोड़ने थी इसे हम लो फ्लेम पे रख देंगे और कवर करके गोबी की गलने तर इसे पकाएंगे गोबी अच्छे से गल चुकी है अब इसमें आलू डाल देंगे हम गरम मसाला पौडर चाट मसाला सबजी मसाला इन सब को मिक्स कर लेंगे इसमें अच्छे से मिक्स हो गया इसे हम दो मिनट के लिए ऐसी छोड़ देंगे जैसे आलू में यह सब का मसाला अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छा से फ्लेवर आ जाए तो दो मिनट के लिए इसे हम कवर करके रख देंगे लो फ्लेम पर देखे हमने इसमें हरा धनिया कि यहार में दिया है है कि सबस्दी में हमारी बिल्कुल रेडी है अब कि यसे हम फ्लेम को ऊफ करेंगे और इसे डिशब करेंगे है हुआ लेकि तो भी कि अलू की सबसी हुमारी तेटिये यह सुकी सब्जी इसको पूरी यह साधी इह सारी के साथ में बहुत टेस्टी लगती तो आप जरू ड्राई कीजिए हमारी में पसंद हर है तो प्लीज सको लाईक कीजिए शेयर कीजिए और इह सब्सेक्ज nuclear कख़िजिए शेयर कीजिए Ondra कीजिए थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो दौाओं में याद रखिए अल्ला आफीज